Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं एक Cardboard Box की बहुत ही यूज़फुल चीज़ बनाने जा रही हूँ। और ये जो बॉक्स आप देख रहे हो ये एसी का बॉक्स है। एसी में काफ़ी बड़े-बड़े से बॉक्सेस निकलते हैं और ये बॉक्स जो है ये दोनों साइड से ही खुला हुआ है, बीच में वो थर्माकोल अटक गया, उसको मैं निकाल दूँगी। <clears throat> तो इसका जो कार्डबोर्ड था काफ़ी ज़्यादा मजबूत था, इसलिए मैं इसको फेंकना नहीं चाह रही थी। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसका कुछ ऐसा बनाती हूँ जो बहुत ही यूज़फुल रहे हमारी डेली लाइफ में। तो अक्सर कार्डबोर्ड जो आता है अच्छा होता है, उसको मैं रख लेती हूँ, नहीं फेंकती हूँ। तो मैंने इस जो कार्डबोर्ड का बड़ा सा बॉक्स है इसको जो है मैं तीन पार्ट्स में, इक्वली तीन पार्ट्स में इसको कट कर लूँगी। और कट करने के बाद फिर मैं इसका एक अच्छा सा एक ऑर्गेनाइज़र बनाऊँगी जो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। कोई भी Cardboard Box पड़ा हो जिसकी कार्डबोर्ड अच्छी हो तो आप उसके बहुत अच्छे अच्छे से चीज़ें बना सकते हैं जो आपके काम में आएंगी। और आप अगर ऑर्गेनाइज़र्स बहुत सारे ख़रीदो तो काफ़ी कॉस्टली पड़ते हैं, बट अगर आप घर में बहुत आसानी से ये बनने वाला है, कोई भी इसमें ऐसा डिफ़िकल्ट नहीं है कि आप नहीं बना सकते हो। <clears throat> तो इसको मैं इक्वल पार्ट्स में काट लूँगी क्योंकि इसके दोनों साइड खुला हुआ है, इसलिए इसमें तीनों जो कट होंगे उसमें दोनों साइड खुले ही होंगे। तो ये इसको मैं अच्छे से कट कर लूँगी। और कट करने के लिए मैंने यहाँ पे एक नाइफ़ का इस्तेमाल किया है। आप जो भी कटर वगैरह हो उससे भी कर सकते हैं। मेरे पास नाइफ़ थी तो मैं धीरे धीरे से उससे कट किया। तो आप देख सकते हैं इस तरीके का बॉक्स निकला। तो इस तरीके के तीन बॉक्स जो है वो निकल आएंगे, आप देख सकते हो। <clears throat> थोड़ा बहुत इक्वल तो नहीं कटे हैं, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत कोई थोड़ा सा छोटा हो गया है, कोई थोड़ा सा बड़ा हो गया, बट ठीक है, काम चल जाएगा। तो ये इस तरह से तीनों बॉक्सेस निकले हैं। तो इनके नीचे क्या करना है, क्योंकि दोनों साइड से खुले हुए हैं इसलिए यहाँ पे नीचे मेरे पास एक कार्डबोर्ड पड़ा हुआ था, ये कार्डबोर्ड टाइप का ही है। तो उसको मैं इस पर पहले इसका मेज़र कर लूँगी कितना चाहिए, तो उसके बाद मैं इसको कट कर लूँगी। आप कोई भी कार्डबोर्ड हो उसको आप इसमें लगा सकते हैं, और अगर एक साइड से बंद हो तो बहुत ही अच्छी बात है। तो बस इसको मेज़र करके जो है मैंने जो है वो कार्डबोर्ड जो है कट कर लिया है। कट करने के बाद मैं इसको जो है यहाँ पे लगा दूँगी। और लगाने के लिए यहाँ पे आप चाहें तो ग्लू गन का इस्तेमाल कर सकते हैं या आप फेविकोल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फेविकोल का ही इस्तेमाल करूँगी, मेरे पास ये वाला फेविकोल है। तो फेविकोल इस्तेमाल, फेविकोल को मैं चारों तरफ अच्छे से लगा दूँगी ताकि ये जो ये कार्डबोर्ड है अच्छे से फिक्स हो जाए इसमें, क्योंकि कार्डबोर्ड और को चिपकने में बहुत टाइम लगता है इसमें फेविकोल में, और थोड़ी सी मजबूती भी रहे। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको जो है कट करके इस पे इसको लगाऊंगी और चारों तरफ से अच्छे से फैला दिया, इसको स्प्रेड कर दिया। उसके बाद इसको हम रख देंगे। और ये जो है जब आप इसको इसमें मतलब कार्डबोर्ड चिपकाते हो तो थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि आप तुरंत का तुरंत अगर चाहो कि हाँ ये स्टिक हो जाएगा तो ऐसा नहीं होता है। इसको थोड़ी देर के लिए रखना पड़ता है तभी ये अच्छे से स्टिक होता है, अदरवाइज़ ये तुरंत निकल जाता है। तो <clears throat> मैं जो है इसको लगभग जो है अच्छे से पहले देख लूँ कि कहाँ कहाँ फिक्स हो गया है कि नहीं फिक्स हो गया है। उसके बाद इसके ऊपर मैं कोई ऐसी हैवी चीज़ रख दूँगी जिससे ये देर तक दबा रहे। तो ये जो बॉक्स, ये जो मैंने रखा है, इसमें ये बॉटल भरी हुई है, ये लिक्विड की मशीन वॉश का है, तो ये भरी हुई है तो थोड़ी सी हैवी है। और थर्माकोल के ऊपर मैंने इसको रख दिया है ताकि इक्वली ये सपोर्ट इसको मिल जाए। और इसको थोड़ी देर कम से कम मैंने तीन चार घंटे रख दिया था। उसके बाद अब मैं इसको देख रही हूँ तो देखिए काफ़ी अच्छे से चिपक गया है। तो जब भी आप फेविकोल लगाइए तो थोड़ी देर के लिए उसको रख दीजिए ताकि वो अच्छे से स्टिक हो जाए। अगर आप आधे घंटे के लिए रखेंगे तो वो अच्छे से स्टिक नहीं होता है। तो फेविकोल तभी स्टिक होता है जब दो तीन घंटे के लिए आप उस पर रख दीजिए और उसको किसी हैवी चीज़ से दबा दीजिए ताकि वो अच्छे से स्टिक हो जाए। तो तो यहाँ पे कार्डबोर्ड आप देख सकते हैं अच्छे से स्टिक हो गया। तो इसका जो एक्स्ट्रा निकल रहा है, एक्स्ट्रा जो बड़ा है, मतलब एक्स्ट्रा जो इसकी कार्डबोर्ड है उसको मैं कट कर रही हूँ ताकि इसका साइज़ जो है इक्वल हो जाए। और इस तरीके से देखिए बॉक्स बन गया। उसके बाद मेरे पास है ये एक आ, क्या बोलेंगे इसको, वॉलपेपर है जो मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया था। तो इसकी क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी नहीं लगी तो ये मेरे पास रखा हुआ था। तो इसमें ग्लू वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, ये ऐसे ही स्टिकी होता है, स्टिकर की तरह। तो इसको उस तरीके से लगाना होता है। तो सबसे पहले जब आप इसको अप्लाई करिए तो इसको पहले मतलब हर जगह साफ़ कर लेना होता है ताकि धूल मिट्टी ना रहे, तब नहीं तो इसको चिपकने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो इस तरीके का ये वॉलपेपर है। तो थोड़ा सा आगे से देखिए मैंने चिपका लिया और इसको लगाने में थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है, नहीं तो बहुत जल्दी इसमें सिकुड़न पड़ जाती है। धीरे धीरे से इसको हटाना होता है और धीरे धीरे से इसको दबाते हुए लगाना होता है ताकि इसमें बीच में सिकुड़न ना आने पाए। और अगर आपके पास वॉलपेपर नहीं है तो आप चाहें तो इस पर न्यूज़पेपर चढ़ा सकते हैं, आप कोई भी और पेपर चढ़ा सकते हैं, या आप ऐसे भी इसको रख सकते हैं, ऐसे भी आपका कार्डबोर्ड काम आएगा। पर मेरे पास था तो मुझे लगा कि थोड़ा सा अलग दिखेगा, अच्छा लगेगा। तो ये वुडन प्रिंट था तो मैंने मंगवाया था। पर इसका जो स्टि स्टिकनेस है, यानी कि जो इसका ग्लू जो इसमें दिया हुआ है, एडहेसिव जो दिया हुआ है, वो बहुत अच्छी क्वालिटी का नहीं था। तो मैंने किसी और जगह इसको इस्तेमाल नहीं किया। तो मैंने सोचा कि लाओ इसको कार्डबोर्ड पे ही कर लेती हूँ तो इस पर काम आ जाएगा। और धीरे धीरे से ये इसमें धीरे धीरे से निकालते जाते हैं और इसको स्टिक करते जाते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हो इसको मैंने स्टिक किया है। तो इसका लुक बहुत अच्छा आ जाएगा और इसमें बिल्कुल भी कार्डबोर्ड जो है वो दिखेगा नहीं। इसके नीचे जो पेपर लगा होता है उसको धीरे धीरे से निकालना होता है। तो इस तरीके से जो है हम बॉक्स को पूरी तरह से चारों तरफ से कवर कर लेंगे। तो और ऊपर और नीचे थोड़ा सा मैंने बढ़ा के रखा हुआ है ताकि वहीं से मोड़ दूंगी तो वो अच्छे से जो है मजबूत हो जाएगा। तो ये जो देखिए वाइट पेपर इसका निकलता जा रहा है और इसको जहाँ पे भी मतलब कहीं डस्ट नहीं होनी चाहिए ना, डस्ट होती है तो इसको चिपकने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है।
तो ये रोल काफ़ी दिनों से मेरे पास रखा था, तो मैंने सोचा लाओ इसको मैं यूज़ कर डालूँ, तो इसमें अच्छे से इसको जो है काम आएगा। तो बस ये पूरा लगभग जो है मैंने रोल मतलब धीरे धीरे रोल को बढ़ाते बढ़ाते मैंने चारों तरफ इसके आप देख सकते हो कि मैंने इसको आ, मतलब इस पर चढ़ा दिया है, स्टिक कर दिया है। और बस यहाँ से मैं इसको कट कर लूँगी क्योंकि यहाँ तक ये पूरा स्टिक हो चुका है। तो इस तरीके से हम इसको कट कर लेंगे। आप देख सकते हो पूरा वुडन लुक आ रहा है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा ऊपर और नीचे निकला हुआ है उसको भी हम पहले फिक्स करेंगे। तो पहले इसको अच्छे से दबा लेंगे, फिक्स कर लेंगे ताकि चिपक गया है कि नहीं चिपक गया है ये आसानी से पूरा देख लेंगे। और उसके बाद इसमें ये वाइट पेपर जो बचता है ये भी अभी काम आएगा, इसको फेंकना नहीं है, मैं इसको फेंकूंगी नहीं, ये भी अभी बहुत ज़्यादा काम आएगा और काफ़ी चीज़ों में ये काम आता है क्योंकि ये ऊपर से जो होता है थोड़ा सा मतलब वाटर प्रूफ होता है, इसलिए काम आ जाता है। फिर इसके जो कॉर्नर्स हैं उनको हम अच्छे से कट कर देंगे ताकि जो आगे का जो इस तरफ निकला हुआ है एक्स्ट्रा वो अच्छे से मैं चिपका दूं और इससे जो है कार्डबोर्ड भी किनारे किनारे से काफ़ी मजबूती इसमें आ जाएगी इस तरीके से करने से। तो बस इस तरह से कट कर कर के जो है हम ये ऐसे कर लेंगे। आप चाहें तो अपने तरीके से किसी भी पेपर को इस पे लगा सकते हैं। अगर आपके पास इस तरह का बॉक्स है, कोई भी बॉक्स हो तो बहुत यूज़फुल हो जाता है अगर उसकी कार्डबोर्ड अच्छी है, बहुत सारे ऑर्गेनाइज़र्स उससे बन जाते हैं। तो बस इस तरह से हम जो है नीचे का कर लिया। उसके बाद ऊपर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा निकला हुआ है, तो ऊपर भी चारों कॉर्नर को कट कर लेंगे। और ये ऑलरेडी स्टिकी है क्योंकि इसका वाइट पेपर निकल चुका है, तो इसमें कुछ भी ग्लू वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं, बस ऐसे फोल्ड कर देंगे और इसको अच्छे से टाइट करके इसको चिपका देंगे चारों तरफ से, ताकि ये बहुत अच्छे से जो है मजबूत हो जाए। एकदम हर चारों साइड से इसको सिक्योर कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए ये बॉक्स पूरा बन गया है। अब उसके बाद इसके अंदर साइड में जो है आप चारों तरफ से देखिए कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल बहुत अच्छा। नीचे साइड में आप चाहें तो अगर आप मेरे पास ज़्यादा वॉलपेपर नहीं बचा थी तो मैं नीचे साइड भी लगा देती। अब ये जो वाइट वाला बचा है इसको मैं जो ये नीचे आप देख सकते हो ब्राउन पार्ट पूरा दिख रहा है कार्डबोर्ड का, तो मैं यहाँ पे पूरा सब जगह फेविकोल लगा दूँगी चारों तरफ। और उसके बाद ये जो ये बचा हुआ पेपर है इसका एक तरफ ये स्लिपरी है तो चिकना सा है, तो ये वाटर प्रूफ जैसा है और काफ़ी अच्छा रहता है पेपर। ये अलमारी वगैरह पे भी बिछा सकते हैं आप, तो बिल्कुल प्लेन है तो अच्छा भी लगेगा देखने में। तो इसको चारों तरफ जो है मैं इसको फेविकोल से अच्छे से चिपका दूँगी।
ताकि अंदर से भी ये पूरा अच्छे से वाइट दिखे। और कोई ज़रूरी नहीं कि आप अंदर आप वाइट पेपर लगाएं, बट मेरे पास ये बचा हुआ है इसका वाइट पेपर, तो मैं पूरी तरह से अच्छे से अंदर जो है इसको लगा दूंगी फेविकोल से। और इसको अच्छे से लगाते जाना है, नहीं तो ठीक से चिपकता नहीं है। और जब ये चिपक जाएगा तो इसको थोड़ी देर के लिए जो है हम सूखने के लिए इसको रख देंगे। तो ऐसे देखिए मैंने चारों तरफ इसको लगा दिया है। आप नीचे भी देख सकते हैं, नीचे थोड़ा सा येलो दिख रहा था तो मैंने उसी साइज़ का एक और कार्डबोर्ड का पीस कट कर लिया है और उसको नीचे लगा दिया है ताकि डबल साइड से पूरी तरह से ये नीचे से मजबूत हो जाए। और ये हो गया है बॉक्स रेडी। आप देख सकते हो कितना बढ़िया ऑर्गेनाइज़र लग रहा है। और ये दूसरा जो पार्ट मैंने किया है आप देख सकते हैं इस तरीके से किया है। तो इसका मैंने एक हैंडल टाइप का पकड़ने वाला भी बनाया है। और ये जो मैंने इसमें लगाया है वो जैसे बच्चों की बेल्ट आती है ना, पैंट वगैरह में लगी होती, कपड़े जैसी बेल्ट होती, तो उस वो रखी हुई थी, बेकार पड़ी थी मेरे पास, तो वो मैंने साइड से इसको फेविकोल से चिपका दिया। तो इस बॉक्स में मैंने हैंडल टाइप का भी लगाया है। और बाकी देखिए तीन बॉक्स हमारे जो हैं बढ़िया से रेडी हो गए और बाहर से एकदम ऐसा लग रहा है कि अच्छे से आ, मतलब मार्केट वाले ऑर्गेनाइज़र हैं और वुडन सा लुक आ रहा है बाहर से वॉलपेपर की वजह से इसमें। और ये वॉलपेपर बहुत कॉस्टली भी नहीं मिलते हैं। देखिए कितने अच्छे से ऑर्गेनाइज़र बन गए हैं। और आप इसमें चाहें तो आप अपने हिसाब से आप इसको लॉन्ड्री बैग बना सकते हैं, जैसी आप जैसा स्टोरेज आप करना चाहें वो कर सकते हैं। आप इसको एज अ लॉन्ड्री बॉक्स भी बना सकते हैं, आपके लॉन्ड्री के काम भी आएगा। आप इसको इस तरीके से रख सकते हैं, या फिर आप इसमें बुक्स वगैरह रख सकते हैं, जो एक्स्ट्रा बुक्स कॉपीज़ बच्चों की होती हैं आप वो सब इसमें कलेक्ट करके रख सकते हैं। या फिर बच्चों के लिए आप टॉयज़ जो होते हैं इधर उधर बिखरे पड़े होते हैं वो आप इसमें कलेक्ट करके रख सकते हैं। तो ये बहुत ही मल्टीपर्पज़ समझ लीजिए स्टोरेज बॉक्स है जो आपके काफ़ी ज़्यादा काम आता है। तो ये था आज का हमारा ऑर्गेनाइज़र। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।